हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है प्यारे साथियों। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की। भारतीय इतिहास के अंतर्गत हम क्या पढ़ रहे थे प्यारे साथियों? हम बात कर रहे थे, देखिएगा, मौर्य काल की। मौर्य काल कल हमने बात की थी थोड़ी बहुत और कुछ जानकारियां प्राप्त की थी, किस प्रकार से मगध घनानंद का अंत कर दिया और घनानंद का अंत कर देने के बाद कवि चाणक्य के द्वारा, किसके द्वारा? चाणक्य के द्वारा। और चाणक्य का सबसे पहले क्या किया जाता है? घनानंद नंद वंश का अंतिम शासक होता है। अंतिम शासक होता है तो कहा जाता है कि ये कर्ज बढ़ा देता है किसके ऊपर? जनता के ऊपर। जनता किसके पास शिकायत करती है? शिकायत करती है किसके ऊपर? अर्थात जनता चाणक्य के पास शिकायत लेकर जाती है। लेकिन कहा जाता है कि जब राजा के पास ये किसको, राजा को समझाने के लिए कौन जाता है? चाणक्य। चाणक्य का अपमान किया जाता है वहां पर, इसके राज दरबार में अपमान किया जाता है। अपमान कर देने के पश्चात क्या कंडीशन होती है भाई? चाणक्य वापस आ जाता है। वापस आ जाता है तो वापस आते समय एक रास्ते में एक बच्चे को देखता है जो एक खेल, एक शिकारी खेल दिखा रहा था उस वहां पर, तो उसको देखता है और उसको देखने के पश्चात कहा जाता है कि एक हजार कारसा पर्ण में राज किलम खेल खेल के दौरान किसको खरीद लेता है? एक बालक को खरीद लेता है और उसे ले जाता है। ले जाकर शिक्षा दीक्षा देता है। शिक्षा दीक्षा देकर उसके सहायता से ये नंद का अंत कर देता है। नंदवंश के अंतिम शासक घनानंद का अंत करता है, उसको मार देता है प्यारे दोस्तों। और मार देने के पश्चात यहाँ का मगध का साम्राज्य की स्थापना कर देता है। यहाँ पर कौन शासक बन जाता है भाई? चंद्रगुप्त मौर्य शासक बनता है। कौन बनता है? नया जो शासक बनता है वो कौन बनता है भाई? यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य शासक बनता है। क्या पढ़ रहे थे भाई हम? मौर्य काल के बारे में जानकारी प्राप्त। किसके? मौर्य काल। और मौर्य काल में हमने काफी कुछ देख लिया था। मौर्य काल में जब पहला राजा, फर्स्ट राजा चंद्रगुप्त मौर्य। किस? चंद्रगुप्त मौर्य। कौन सा? चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त मौर्य का जो शासनकाल माना जाता है तीन सौ तीन सौ तेईस ईसा पूर्व से लगाकर, तीन सौ तेईस ईसा पूर्व से लगाकर एक सौ अंठानवे ईसा पूर्व, तो इसका लगभग कहा जाता है कि एक सौ अंठानवे तो मौर्य काल का टाइम पीरियड माना जाता है। कब? एक सौ अंठानवे तक तो एक सौ पिचासी तक माना जाता है, लेकिन दो सौ अंठानवे, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व कब तक भाई इसका जो शासनकाल माना जाता है ये कब तक माना जाता है? तीन सौ तेईस ईसा पूर्व से लेकर दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व तक इसका चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल माना जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य पहला ऐतिहासिक शासक माना जाता है। कैसा शासक माना जाता है प्यारे दोस्तों? ये प्रथम ऐतिहासिक शासक माना जाता है। इसका गुरु कौन होता है? इसका गुरु जो चाणक्य माना जाता है। इसका गुरु कौन माना जाता है? इसका गुरु कौन है? चाणक्य। कौन माना जाता है भाई? चाणक्य इसका गुरु माना जाता है। क्या माना जाता है भाई? इसका गुरु चाणक्य को माना जाता है। चाणक्य को विष्णुगुप्त कहते हैं। क्या कहते हैं? विष्णु गुप्त क्या कहते हैं? चाणक्य को ही क्या कहा जाता है? विष्णु गुप्त कहा जाता है। और बात करें यहाँ पर इसका ये राज, ये भारत का प्रथम, भारत का प्रथम क्या प्रथम ऐतिहासिक शासक माना जाता है। कैसा ऐतिहासिक शासक माना जाता है? ऐतिहासिक शासक माना जाता है। कैसा शासक माना जाता है भाई? ऐतिहासिक शासक माना जाता है, माना जाता है। ठीक है, कौन माना जाता है भाई? चाणक्य को भारत का प्रथम ऐतिहासिक शासक माना जाता है। चाणक्य का इसका सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य को क्या माना जाता है? भारत का प्रथम ऐतिहासिक शासक माना जाता है। इसका गुरु कौन था? चाणक्य। और चाणक्य की सहायता से ये क्या बनता है? चंद्रगुप्त मौर्य साम्राज्य की स्थापना करता है और मौर्य साम्राज्य की स्थापना करने के पश्चात यहाँ का शासक बन जाता है। इसकी माता की बात आती है, इसके वंश की बात आती है, तो देखिएगा इसके वंश की बात करें तो कहा जाता है कि इसकी माता की जो जानकारी मिलती है हमें इसकी माता की, और कहा जाता है कि इसकी माता, कुछ इतिहासकार मानते हैं कि इसकी माता जो ये कहां पर एक मगध में ही एक स्थान हुआ करता था जहां पर ये रहा करते थे, जहां पर मौर्यों का साम्राज्य अधिक, मौर्यों का अधिक क्षेत्र होने के कारण यानी कि सर्वाधिक मौर्य देखने को मिलते थे, इस कारण इसे मौर्य साम्राज्य कहा जाने लगा। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि इसकी किसकी घनानंद की, घनानंद की एक दासी हुआ करती थी। कौन? एक दासी हुआ करती थी, और दासी की संतान जिसका नाम था मुरा। क्या नाम था उसका? मुरा। और उस मुरा का से ये कौन घनानंद विवाह कर लेता है, जिससे कहा जाता है कि इसकी जिस ये उत्पन्न होता है कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। कुछ ऐसे भी मान्यता है। अब चंद्रगुप्त मौर्य यहाँ से कहा जाता है कि यहाँ से उसको निकाल देता है, निकाल देने के घनानंद इसको इसकी माता को यहाँ से निकाल देता है। निकाल देने के पश्चात कहाँ चला जाता है? बाहर चला जाता है। लेकिन कहा जाता है कि ये इसके पास एक शिकारी पकड़ लेता है इसको, शिकारी यहाँ पर अपना काम करवाता है और शिकारी काम करवाता है तो इसी के पास से, शिकारी के पास से कौन खरीद लेता है? चाणक्य इसको खरीद लेता है। किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को। अब कंडीशन ये होती है कि इसके वंश की बात करें और इसके कुल की बात करें तो जो चाणक्य हैं अलग-अलग जानकारियां देते हैं सब। इसका मौर्य वंश की सर्वाधिक प्रसिद्ध जानकारी मिलती है चाणक्य के अर्थशास्त्र से। इसकी जानकारी या मौर्य काल की जानकारी का सबसे प्रमुख स्रोत होता है मौर्य काल। मौर्य काल की जानकारी का स्रोत, जानकारी का जो स्रोत है प्यारे दोस्तों ये कौन सा है? मौर्यकालीन जानकारी का जो मुख्य स्रोत माना जाता है वो कौटिल्य के अर्थशास्त्र, कौटिल्य की या चाणक्य उसी को कहते हैं। क्या है स्रोत? और स्रोत क्या है भाई? अर्थशास्त्र। इसका अर्थशास्त्र। और अर्थशास्त्र ये प्रथम ग्रंथ माना जाता है किस पर? राजनीति पर लिखा हुआ। किस पर? ये किसके द्वारा लिखा गया? ये कौटिल्य के द्वारा या चाणक्य के द्वारा? किसके द्वारा? कौटिल्य के द्वारा। कौटिल्य या चाणक्य के द्वारा। किसके द्वारा लिखा गया? चाणक्य या कौटिल्य के द्वारा लिखा गया था, जिसके बारे में ये कहा जाता है इसी अर्थशास्त्र में ये इसको सम्राट कहकर बताता है, लेकिन कहा जाता है कि ये इसको कहीं पर भी चंद्रगुप्त कहकर संबोधित नहीं करता। कौन से ग्रंथ में? भले ही ग्रंथ किसका है, चाणक्य का अर्थशास्त्र में इसे सम्राट कहकर संबोधित किया गया है, कहीं पर भी इसका नाम नहीं लिया गया है। इसका नाम नहीं लिया गया अभी, चंद्रगुप्त का नाम नहीं लिया गया है। और देखिए यहां पर जानकारियां काफी सारी मिलती है, किस प्रकार से ये शासक बनता है, शासक बनने के पश्चात क्या-क्या कंडीशनें होती है, ये सारी जानकारी हमें देखने को मिलती है। देखिए क्या-क्या सिचुएशन आती है भाई। सिचुएशन ये आती है कि ये जो शासक बना कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य जब शासक बना तो शासक बनते ही कहा जाता है इसके सामने कई सारी विपदाएं सामने आती है। क्या विपदाएं सामने आती है कि ये कहा जाता है कि कौटिल्य जो है एक शिकारी से इसको खरीद कर लाता है और कहा जाता है कि इसी के समय, इसी के समय कहा जाता है कौन आक्रमण करता है? सिकंदर आक्रमण करता है। किसी किसी में, अर्थात जब ये शासक नहीं बना था उससे पहले को सिकंदर का आक्रमण होता है भारत के ऊपर। भारत के ऊपर जब सिकंदर आक्रमण कर देता है तो उससे बचने के लिए, से बचने के लिए, सिकंदर से बचने के लिए या सिकंदर को से बचाने के लिए भारत को, तो ये चाणक्य उसके पास, सिकंदर के पास, कौटिल्य इसके पास, घनानंदी के पास जाता है और कहता है कि भाई तूने आक्रमण किया, अर्थात क्यों उसका सामना नहीं किया, ऐसी जानकारी हमें मिलती है। चलिए और बात करते, और क्या बात करते भाई, ये प्रथम ऐतिहासिक शासक माना जाता है। अर्थात देखिए अब जब सिकंदर गया था यहाँ से, तो यहाँ से सिकंदर गया था तो सिकंदर गया था तो यहाँ पर क्षत्रप नियुक्त कर कर गया था। क्या? क्षत्रप नियुक्त करके गया था। क्या नियुक्त किया था? क्षत्रप। क्षत्रप नियुक्त किया गया था, यानी कि प्रतिनिधि। क्षत्रप का मतलब क्या है? प्रतिनिधि। प्रतिनिधि अर्थात सिकंदर के प्रतिनिधि नियुक्त करके गया था। प्रतिनिधि नियुक्त कर कर गया था कौन? सिकंदर। सिकंदर कहां पर प्रतिनिधि नियुक्त किया गया, करके गया था भाई? भारत में। कहां पर? भारत में कुछ प्रतिनिधि नियुक्त कर, करके गया था, जिनको क्या कहा जाता था? क्षत्रप कहा जाता था। इन क्षत्रपों को कहा जाता है कि कौन? यहां पर चंद्रगुप्त मौर्य। कौन प्यारे दोस्तों? इस चंद्रगुप्त के द्वारा। किसके द्वारा? चंद्रगुप्त के द्वारा। चंद्रगुप्त के द्वारा, चंद्रगुप्त के द्वारा क्या किया जाता है? भगा दिया जाता है। यहां से क्या कर दिया जाता है? यहां से भगा दिया जाता है और कहा जाता है भयंकर आक्रमण करता है ये। अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य इन छत्रों को उखाड़ कर फेंक देता है। इस कारण कहा जाता है भारत को स्वतंत्र कराने वाला ये शासक माना जाता है। कौन सा शासक माना जाता है भाई? भारत को स्वतंत्र कराने वाला शासक भी कहा जाता है। किनसे? क्षत्रपों से स्वतंत्र कराने वाला शासक भी किसको कहा जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य को कहा जाता है। ये सारी जानकारी ध्यान रह जाएगी आपको और ध्यान रहनी चाहिए भाई। भाई आपको जानकारी ये प्राप्त होनी चाहिए। इससे अब क्या क्या कंडीशनें देखने को मिलती है। यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य का जो शासक हो जाता है, शासन बन जाता है, शासक। चलेगा भाई आगे बात करते हैं, इसकी जानकारी के स्रोत क्या है। नेक्स्ट बातें कर रहे हैं तो यहाँ पर जो जानकारी मिलती है हमें, तो और भी कुछ बहुत कुछ जानकारी मिलती है। क्षत्रपों, क्षत्रपों को क्या करता है, यहाँ से मारकर भगाने वाला शासक कौन है? क्षत्रपों को यहाँ से मारकर भगाने वाला शासक कौन है भाई? तो देखिए क्या, सिकंदर के द्वारा, सिकंदर के द्वारा भारत में क्षत्रपों की नियुक्ति की गई थी, नियुक्ति की गई थी, थी जिन्हें, जिन्हें चंद्रगुप्त, इसके द्वारा भाई चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा यहां से भगा दिया जाता है। इन क्षत्रपों को चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा यहां से भगा दिया गया, भगा दिया गया। अर्थात अलग अलग स्थानों पर क्षत्रप यानी कि प्रतिनिधि नियुक्त कर गए, करके गया था। जब सिकंदर यहाँ से जा रहा था और जाते समय उसकी बेबीलोनिया में मृत्यु हो जाती है, उसी समय कहा जाता है कि यहाँ से नियुक्त करके गया था और जाने के कारण कहा जाता है कि इसी दौरान ये इसे क्या, क्या करके गया था भाई, इसे क्या करके गया था भाई, ये इसे भगा देता है। चलिएगा, चलो अब बात करते हैं क्या क्या जानकारियां मिलती है। और चलिएगा एक बात करते हैं जो ये शासक बन जाता है, कौन बन जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य। जब चंद्रगुप्त मौर्य शासक बन जाता है तो यहां पर कहा जाता है इसका प्रधानमंत्री कौन बनता है? चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री। किसका? चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन बनता है भाई? कौन बनता है? यहां पर प्रधानमंत्री बनता है चाणक्य। कौन बनता है? चाणक्य। चाणक्य या कौटिल्य इसका प्रधानमंत्री बनता है, ठीक है। और चाणक्य या प्रधानमंत्री बन जाता है। प्रधानमंत्री बन जाने के पश्चात यहाँ बात करें तो इसके जो जानकारी मिलती है यूनानी शासकों के द्वारा इसके अलग-अलग नाम मिलते हैं, सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस। क्या मिलता है भाई चंद्रगुप्त के? किसके नाम मिलते हैं भाई?
चंद्रगुप्त। और चंद्रगुप्त को किस किस नामों से जाना जाता है? यहाँ पर यूनानी शासक अलग अलग नामों से जानते हैं इसको। क्या क्या? एक तो सेंड्रोकोटस, कौन सा, क्या क्या नाम देते भी यहाँ पर? सेंड्रोकोटस। क्या कहते हैं? सेंड्रोकोटस। किस नाम से जानते हैं इसको? यूनानी शासक कहते हैं कि सेंड्रोकोटस। सेंड्रोकोटस कौन है? सेंड्रोकोटस। और एक और नाम मिलता है जो एंड्रोकोटस। कौन सा भाई? एंड्रोकोटस। कौन सा? एंड्रोकोटस। सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस। सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस किसके नाम मिलते हैं हमें? चंद्रगुप्त के नाम मिलते हैं। क्या नाम मिलते हैं ये? इसके नाम मिलते हैं किसके? चंद्रगुप्त के। किसके नाम मिलते हैं? चंद्रगुप्त के। अब चंद्रगुप्त कहा जाता है यहाँ सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस। ये नाम देने वाले कौन कौन थे भाई? यहाँ पर स्ट्रोबो, जस्टिन और एरियन। क्या? स्ट्रेबो कौन प्यारे दोस्तों? स्ट्रेबो, स्ट्रेबो, जस्टिन और एरियन। स्ट्रेबो, जस्टिन, एरियन, ये सेंड्रोकोटस का कर संबोधित करते हैं किसको? किसको? सेंड्रोकोटस किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को। किसको कहते हैं? चंद्रगुप्त मौर्य को। जबकि बात करें यहां पर दूसरे, यहां पर एंड्रोकोटस कहने वाले कौन है? एंड्रोकोटस कहने वाले हैं एलियन, एपियन और प्लूटार्क। कौन भाई? एपियन, एपियन और प्लूटार्क। कौन भाई? एपियन और प्लूटार्क। क्या है भाई? एपियन और प्लूटार्क क्या कहते हैं इसको? एंड्रोकोटस कहते हैं। क्या कहते हैं? एंड्रोकोटस कहते हैं। और ये कौन से शासक थे भाई? ये कौन से विद्वान थे? ये यूनानी। कौन से थे ये? यूनानी। क्या थे ये? यूनानी। यूनानी विद्वानों द्वारा कहा गया था इसे, यूनानी विद्वानों द्वारा, यूनानी विद्वानों द्वारा कहा गया था, यूनानी विद्वानों द्वारा इसे कहा गया था सेंट्रोकोटस, एंड्रोकोटस। और कहा जाता है कि इसकी जो पहचान की जाती है, इसकी पहचान ये सेंट्रोकोटस और एंड्रोकोटस किसको कह रहे हैं और इसको कहने वाले कौन कौन है? इसको कहने वाले स्ट्रेबो, जस्टिन और एरियन। ये क्या कहते हैं इसको? सेंट्रोकोटस कहते हैं। जबकि एंड्रोकोटस कौन? एपियन और प्लूटार्क कहते हैं। कौन कहते हैं भाई? एपियन और प्लूटार्क। क्या कहते हैं चंद्रगुप्त को? एपियन और प्लूटार्क कहते हैं। एंड्रोकोटस क्या कहते हैं भाई? एंड्रोकोटस कहते हैं। इन नामों हेतु सर्वप्रथम विलियम जोन्स ने कब? सत्रह सौ तिरानवे में इन नामों हेतु, देखिएगा, इन नामों हेतु सर्वप्रथम विलियम जोन्स ने, किसने भाई? विलियम जोन्स ने, विलियम, विलियम जोन्स ने, विलियम जोन्स ने चंद्रगुप्त मौर्य।
की पहचान की, पहचान इन नामों हेतु सर्वप्रथम सर्वप्रथम किसने भाई? विलियम जोन्स ने। कब? सत्रह सौ तिरानवे में। कब? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किसकी पहचान की भाई? ये जो ये एंड्रोकोटस और सेंड्रोकोटस कह रहे हैं, अरे ये तो कोई नहीं, अपना कौन है भाई? अपना चंद्रगुप्त मौर्य है। कौन है? ये तो अपना चंद्रगुप्त मौर्य है। और ये कहने वाले कौन है भाई? विलियम जोन्स है। कौन है भाई? विलियम जोन्स ने इसके इन दोनों नामों के लिए किसकी पहचान की थी? विलियम जोन्स ने सर्वप्रथम कहा जाता है कि इसकी पहचान की थी। क्या की थी भाई? इस, ये इसको कहने वाले अर्थात सत्रह सौ तिरानवे में क्या पहचान की थी? ये कहने वाले चंद्रगुप्त मौर्य कहने वाले अर्थात एंड्रोकोटस और सेंड्रोकोटस एंड किसको कहा जा रहा है भाई? ये तो अपना कौन है भाई? हम अपना चंद्रगुप्त मौर्य। ये पहचान करने वाले कौन थे भाई? विलियम जोन्स थे। अब बात करें तो कहा जाता है कि विलियम जोन्स थे। इसी के पश्चात ये सेल्यूकस निकेटर कहा जाता है कि जब कहां पर देखिए प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है जब सिकंदर वापस जाता है, कहां पर भाई अपने चला जाता है, जब वापस जाता है सिकंदर की मृत्यु के पश्चात, सिकंदर की मृत्यु के पश्चात वहां का शासक कौन बनता है? सेल्यूकस निकेटर। उसके दो सेनापति हुआ करते थे, एक तो निर्याकस और एक सेल्यूकस। और निर्याकस को पराजित करके इन दोनों में उत्तराधिकार संघर्ष होता है। उत्तराधिकार संघर्ष होने के पश्चात कहा जाता है सेल्यूकस निकेटर, ये निकेटर, निकेटर तो इसका नाम था, लेकिन सेल्यूकस इसकी उपाधि मानी जाती है प्यारे दोस्तों। और इस सेल्यूकस की उपाधि धारण करके कहा जाता है कि ये यहाँ पर विजय हो जाता है और अपना साम्राज्य स्थापित कर लेता है कहाँ, ठीक है। और देखिए बेबीलोनिया में, ठीक है, मृत्यु होती है किसकी? सिकंदर की। सिकंदर की मृत्यु हो जाती है और मकदूनिया में किसका शासक हो जाता है? वहां पर किसका शासक हो जाता है भाई? इसका शासक हो जाता है, किसका शासक हो जाता है? सेल्यूकस निकेटर का। जब सेल्यूकस निकेटर शासक बनता है, सेल्यूकस निकेटर शासक बनने के पश्चात कहा जाता है कि ये इसने क्षत्रपों को भगा दिया था यहाँ से। किसने भगा दिया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने, कि इसका बदला भी लेना चाहता था। कौन? सेल्यूकस निकेटर। तो कहा जाता है कि यह भारत पर आक्रमण करने की योजना बनाता है। कौन बनाता है? सेल्यूकस निकेटर भारत पर आक्रमण करने की योजना बनाता है। अब जब योजना बनाता है तो इस योजना का पता किसको लग जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य को। और चंद्रगुप्त मौर्य को लग जाता है तो कहा जाता है कि ये जब आक्रमण करने आ रहा था गुप्तचरों की व्यवस्था के द्वारा, गुप्तचर व्यवस्था के द्वारा किसका पता लग जाता है भाई? चंद्रगुप्त मौर्य को कि भाई सेल्यूकस निकेटर इसके ऊपर आक्रमण करने आ रहा है। किसके ऊपर आक्रमण करने आ रहा है? अपने भारत के ऊपर आक्रमण कर रहा है। भारत के ऊपर आक्रमण करने आ रहा है तो कहा जाता है कि ये चंद्रगुप्त मौर्य पहले अपनी सेना सहित कहा जाता है ये सिंधु नदी के यहाँ जाकर किससे आक्रमण करता है, किसके ऊपर आक्रमण करता है? सेल्यूकस निकेटर के ऊपर आक्रमण करता है। और दोनों के बीच में तीन सौ पांच ईसा पूर्व, दोनों के बीच में किस किस के बीच में भाई?
दोनों के बीच में भयंकर युद्ध होता है। किस किस के बीच में? सेल्यूकस निकेटर वर्सेज कौन? चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में, दोनों के बीच में भयंकर युद्ध होता है। इस युद्ध में कहा जाता है कि कौन यहाँ इस युद्ध में कौन विजय हो जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य विजय हो जाता है, अपना चंद्रगुप्त विजय हो जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य विजय हो जाने के पश्चात इनके बीच में सेल्यूकस निकेटर और इनके बीच में एक संधि होती है। क्या होती है भाई? एक संधि होती है। और उस संधि के तहत कहा जाता है कि ये इसी के साथ चल जाता है, वहीं पर कहाँ चला जाता है और वहीं पर ले जाता है ये साथ के साथ कि वहीं जाकर संधि करेंगे, तेरे देश में जाकर ही संधि करेंगे। तो ये चंद्रगुप्त मौर्य इसी के साथ चला जाता है और वहीं पे जाकर संधि करते हैं, आपस में संधि करते हैं। तो कहा जाता है संधि के समय, संधि के समय कहा जाता है कि ये कहता है कि ये एक तो क्या, एक तो क्या करना पड़ेगा तेरे को कि तेरी पुत्री का विवाह मेरे से करना पड़ेगा। क्या चंद्रगुप्त कहता है कि तेरी पुत्री का विवाह हेलेना या कार्नेलिया का विवाह किसके साथ, मेरे साथ करना पड़ेगा। दूसरी बात करें, दूसरी बात करें तो कहा जाता है कि दूसरी बात की जो है तेरे को मेरे को काबुल कंधार, काबुल कंधार, हेरात और बलूचिस्तान वाला क्षेत्र किसको देना पड़ेगा, मेरे को देना पड़ेगा। ये एरिया किसको देना पड़ेगा, मेरे को देने पड़ेंगे। ठीक है भाई, ये भी शर्त मंजूर हो जाएगी। जिसके बदले तू मेरे को क्या देगा कि मैं तेरे को उसके बदले 500 हाथी दूंगा। क्या दूंगा? जिसको 500 हाथी देता है ये, और तेरे को एक राजदूत भेजना पड़ेगा। मेगस्थनीज राजदूत कहाँ आता है? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आता है। कहाँ आता है भाई? मेगस्थनीज जो राजदूत है, यूनानी राजदूत कहलाता है, वो कहाँ आता है भाई? मेगस्थनीज जो इसके दरबार में आता है। चलिए इसी चीज को अब लिखने की कोशिश करते हैं। चलिए भाई देखिए कब प्यारे दोस्तों, 305 ईस्वी में। कब? 305 ईसा पूर्व, 305 ईसा पूर्व Seleucus Nicator, Seleucus Nicator versus कौन? चंद्रगुप्त मौर्य के बीच क्या होता है भाई? युद्ध होता है। क्या होता है इनके बीच? क्या होता है? ये युद्ध होता है। इस युद्ध में कौन विजयी होता है? इस युद्ध में विजयी होता है अपना चंद्रगुप्त मौर्य विजय हो जाता है। कौन विजय हो जाता है इस युद्ध में? चंद्रगुप्त मौर्य विजय हो जाता है। कौन विजय हो जाता है प्यारे दोस्तों? चंद्रगुप्त मौर्य विजय हो जाता है। और विजय हो जाने के पश्चात क्या कंडीशन होती है कि इनके बीच में, किनके बीच में, यहां पर कहा जाता है कि इनके बीच में क्या होती है? एक संधि होती है। दोनों के बीच में क्या होती है भाई? संधि होती है। किनके बीच में? सेल्यूकस और इसके बीच में होती है संधि, सेल्यूकस, सेल्यूकस प्लस चंद्रगुप्त के बीच में, चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त के मध्य, ठीक है, एक संधि होती है। इस संधि के तहत क्या भाई ये वहीं चला जाता है इसके देश में, और कंडीशन क्या होती है देखिएगा, यहाँ क्या सिचुएशन होती है। चला ही गया, चला गया तो एक तरफ तो ये अच्छा सा गार्डन वाला, ठीक है, बढ़िया सा गार्डन बना हुआ है, क्या बना हुआ है, गार्डन बना हुआ है, ठीक है, ये चारों ओर गार्डन गार्डन बना हुआ है अच्छा सा। और इसी गार्डन में देखिएगा प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, यहाँ पर देखिएगा गोल सा गार्डन बना हुआ है। इधर जो देखें तो यहाँ पर किसका, सेल्यूकस निकेटर का महल, किसका महल है भाई, सेल्यूकस निकेटर का महल, ठीक है, ये महल किसका है, सेल्यूकस निकेटर का बड़ा भव्य सा महल बनी हुई, ठीक है ये, और इसमें ही एक तरफ बेड लगा हुआ सेल्यूकस निकेटर का, और इस पर सोया हुआ था कौन, एक तरफ इसकी बेटी सोई हुई थी, कौन सोई हुई थी। चलिएगा बात करते हैं, एक तरफ तो किसकी बात कर रहे हैं भाई, सेल्यूकस निकेटर की, और ये यहाँ पर युद्ध से हारा था का आया ही था, तो रात को विश्राम विश्राम करने लगता है, इधर बेड लगा हुआ है और ये सो जाता है। कौन सो जाता है भाई, सेल्यूकस निकेटर यहाँ पर सो, सोया हुआ था, रात को सोते हैं मस्ती से, मौज मस्ती से। और इधर भी कहा जाता है कौन, इधर बात करते हैं तो इधर कौन था भाई, इधर कहा जाता है इसकी पुत्री शानदार सी, सुंदर सी, सुशील सी, शानदार, ये यहाँ पर सोई हुई थी, ठीक है, इधर सोई हुई थी। अब क्या कंडीशन होती है, किसको, इसको जो रोका जाता है, किसको भाई, अपने जो चंद्रगुप्त मौर्य इसके साथ ही चला गया था युद्ध में, हारा तो कौन था, सेल्यूकस, लेकिन इसके साथ ही ये ले गया, और ले जाने के पश्चात यहीं पर रोका जाता है किसको, चंद्रगुप्त को, और चंद्रगुप्त को अलग से महल में ठहराया जाता है, अलग से महल में ठहराया जाता है, अलग से इस महल में ठहराया जाता है, ठीक है, इस महल में ठहराया जाता है किसको, चंद्रगुप्त को, और इसका बेड लगा दिया जाता है भाई, ठीक है, बेड लगा दिया गया, और बेड लगा दिया गया तो ये भाई साहब ही चंद्रगुप्त जी, कौन, चंद्रगुप्त जी जी सोए, ठीक है, ये भी सो गए रात को। और यहाँ पर टेबल लगी हुई थी भाई, इस पर आकर तो भाई क्या करेंगे हम, संधि वार्ता करेंगे। और संधि वार्ता कहा जाता है कि यहाँ पर टेबल लगा दी गई, इस टेबल पर संधि वार्ता करेंगे, इधर कुर्सियां लगा दी गई, इधर कुर्सी लगा दी गई, ठीक है, इधर कुर्सियां लगा दी गई। <coughs> अब <coughs> चलिएगा प्यारे दोस्तों, अरे भाई क्या कंडीशन होती है, अब सुबह सुबह मॉर्निंग के टाइम पे, मॉर्निंग के टाइम हुआ, और क्या इसको घूमने की आदत थी चंद्रगुप्त को, तो ये सुबह सुबह उठता है और क्या करता है, घूमने के लिए जाता है। क्या करता है, घूमने के लिए जाता है। तो अपने ये जो थे <coughs> यहाँ से उठा, ये घूमने के लिए आ गया। किधर आ गया भाई? ये चलकर किधर आ गया? यहाँ पर ये पार्क बना हुआ था, इस पार्क में घूमने के लिए आ गया और ये यहाँ घूमने लग जाता है, घूमने लग जाता है। इधर से यहाँ पर इसको भी घूमने की आदत थी। इसकी बेटी, किसकी बेटी, किसकी बेटी भाई? इसकी बेटी किसकी? सेल्यूकस की बेटी थी ये। और सेल्यूकस की बेटी जो इसको भी घूमने की आदत थी और इसको भी घूमने की आदत थी, तो ये भी उठकर कहाँ से, यहाँ से उठकर कहाँ घूमने के लिए पार्क में आएगी। और पार्क में आएगी तो इधर से एक गेट इसका यहाँ था और एक गेट इसका यहाँ था, दोनों तरफ से गेट थे, तो इससे गेट में इसने एंट्री ली और ये भी यहाँ पर घूमने के लिए आ जाती, आ गई और घूमने के लिए आ जाती है। दोनों आपस में ये इधर घूमने लगता है, इधर चलने लगता है, ये इधर चलने लगते हैं। और यहाँ पर कहा जाता है कि ये आगे चल चली रही थी, इतने में क्या इसकी मुलाकात किससे होती है? इधर ये आई और इधर से अपना वाला ये कौन, चंद्रगुप्त, इसको देखता है और देखते ही आंखें पट्टी की पट्टी रह जाती है। किसकी? चंद्रगुप्त। ये कहा जाता है कि यहाँ पर दोनों का मिलान होता है। मिलान होने के पश्चात दोनों आपस में एक दूसरे को देखते देख, एक दूसरे को देखने के पश्चात आके चार होता है, आके चार होते ही इसका दिमाग खराब हो जाता है। भाई क्या हो जाता है, गार्डन में घूमने गए थे और कहा जाता है इसका दिल इस पर आ जाता है। किसके ऊपर? इसका नाम था हेलेना या कार्नेलिया। क्या था इसके? सेल्यूकस की बेटी थी हेलेना। कौन थी? हेलेना, या इसी को कहते हैं कार्नेलिया। कार्नेलिया क्या था? कार्नेलिया। इसका नाम क्या था? हेलेना या कार्नेलिया। और ये बढ़िया अच्छा सा गार्डन लगा हुआ ही था यहाँ पर, अच्छा सा गार्डन लगा हुआ था, ये बढ़िया शानदार पेड़ पौधे वगैरह लगे हुए थे यहाँ पर। इस गार्डन देखिए यहाँ पर शानदार वाले पेड़ पौधे लगे हुए थे। और कहा जाता है इसमें घूमते घूमते क्या कंडीशन होती है, ये पेड़ पौधे लगे हुए खूब सारे, यहाँ पर अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधे लगे हुए थे भाई। ठीक है, इस गार्डन में घूमते और गार्डन में घूमते हुए यहाँ पर ही कहा जाता है कि तू तो ऐसा कर, पहले तो चौरी बना। क्या बना? यहीं पर कहता है संधि होती है, संधि के तहत यहीं पर क्या बनवाई जाती है, इससे चौरी बनवाई जाती है। और चौरी बनवाने के पश्चात ये हवन बनवाया जाता है। यहाँ पर हवन कुंड बना दिया गया और हवन कुंड में किसके फेरे होंगे? यहाँ पर किसके फेरे हो जाएंगे भाई? इसके फेरे हो जाएंगे। चलिएगा अब बात करते हैं, किसकी बात करते हैं भाई? अब कंडीशन क्या, सुबह सुबह उठकर आता है ये, आंखें मसड़ता वसड़ता कौन आता है इधर से, ये उठ ही जाता है सुबह सुबह। और यहाँ से चलकर कौन आएगा? यहाँ से चलकर सेल्यूकस आता है। और दोनों के बीच में क्या होती है? संधि होती है। ये देख ही ली थी इसने, कौन देख ली थी भाई? ये इसकी पुत्री देख ही ली थी। और ये आ जाता है कहाँ पर? यहाँ पर बैठता है।
बातें चीतें होती है। क्या होती है भाई? बातें चीतें होती है। एक तरफ ये चंद्रगुप्त बैठ गया, एक तरफ ये बैठ गया सेल्यूकस। और कहा जाता है दोनों के बीच में मध्य बातें होती है और बातें होने के पश्चात क्या कहता है कि संधि करते हैं, संधि की वार्तालाप करते हैं। रात को तो आ गए थे थके हुए, युद्ध से लड़े लड़ लड़ा के आए थे तो सो गए थे भाई, नींद आ गई थी। अब क्या करते हैं प्यारे दोस्तों, इन दोनों के बीच में वार्तालाप होता है। वार्तालाप क्या कि पहली बात कि तेरी बेटी का विवाह मेरे साथ करेगा, क्या बाद की बातें तो दूसरी तो बाद में, ठीक है, क्या कि तेरी बेटी का विवाह मेरे साथ करेगा, ठीक है भाई, ये भी शर्त मंजूर कर दूंगा। और दूसरी बात यह है कि काबुल कंधार, कौन सा काबुल कंधार, बलूचिस्तान और हेरात वाला क्षेत्र मेरे को देना पड़ेगा, कि ठीक है ये भी दे दूंगा। और बोलो साहब, क्योंकि ये पराजित राजा था भाई और विजय जो राजा हुआ है चंद्रगुप्त मौर्य, वो जो मांगेगा करना पड़ेगा इसको। तो कहा जाता है इसने ये भी शर्त मान ली। और शर्त मानने के पश्चात क्या कंडीशन होती है कि शर्त ठीक है कि मैं ये सब दे दूंगा और सब दे दूंगा तो कहा जाता है कि इसके पश्चात तू क्या देगा मेरे को, मैं तेरे को 500 हाथी दूंगा और एक क्या एक राजदूत भी भेजना पड़ेगा तेरे को मेरे लिए, ठीक है। तो कहा जाता है कि इनका दोनों का विवाह यहाँ पर चौरी बनाई जाती है। इस चौरी पे क्या हो जाता है भाई, चौरी बनाई जाती है और दोनों का विवाह संपन्न कर दिया जाता है। यहीं पर यहीं पर ऑन स्पॉट इसका विवाह कर दिया जाता है। किसके साथ, ये अपना वाला काला, ठीक है, और ये ठीक है किसके साथ हो गया भाई, इसके साथ विवाह कर दिया जाता है। किसका, हेलेना का। किसका, हेलेना का विवाह कर दिया जाता है। ये हेलेना यहीं पर विवाह कर दिया जाता है हेलेना, और दोनों का बंधन बांध दिया जाता है। यहाँ पर ये बंधन बांध दिया, गठबंधन, और इसमें क्या कर दिया जाता है, ये अग्नि प्रज्वलित कर दी और यहीं पर फेरे खाता है। और यहाँ किसको लिया जाता है, ये प्रथम विदेशी विवाह होता है भाई, ये भारत का प्रथम विदेशी विवाह होता है। अर्थात ये किसको, कार्नेलिया हेलेना से विवाह करता है। विवाह करने के पश्चात कहाँ ले आता है भाई, यहाँ लेकर आ जाता है। कहाँ लेकर आ जाता है, भारत लेकर आ जाता है। याद रखिएगा प्यारे दोस्तों। अब देखिए क्या क्या मांग रखी इसने संधि के तहत, क्या क्या मांग रखी। पहली बात करें तो एक तो विवाह करने की बात रखी, दूसरी बात करें तो चलो थोड़ा सा इसको जगह बढ़ाते हैं, चलिए भाई, चलिए तो कौन कौन से क्षेत्र, एक तो क्षेत्रों की बात की, कौन कौन से क्षेत्र मांगे इसने, क्षेत्र की बात की तो क्षेत्र कौन कौन से मांगे भाई, कौन कौन से क्षेत्र देखिएगा यहाँ पर क्षेत्रों की बात करें कौन कौन से क्षेत्र। एक तो बात करें प्यारे दोस्तों, यहां पर जो क्षेत्र की मांग की गई इसके द्वारा कौन कौन से, पहले बात करें तो काबुल, काबुल कौन सा, काबुल कौन सा भाई, काबुल, ठीक है काबुल। दूसरा कंधार, कौन सा, कंधार। तीसरा बलूचिस्तान, कौन सा, कौन सा भाई, बलूचिस्तान।
बलूचिस्तान, कौन सा? बलूचिस्तान। और चौथा हेरात, कौन सा? हेरात। ये चार क्षेत्र मांगे थे। इस समय इनको क्या क्या नाम से पुकारा जाता था, इस समय किस किस नाम से जाना जाते थे, देखिएगा। इस समय काबुल को तो कहा जाता था पेरोपेनिसडाई। क्या कहा जाता था? पेरोपेनिसडाई। क्या कहा जाता था? पेरोपेनिसडाई। अर्थात काबुल को उस जमाने में, उस टाइम पर क्या कहा जाता था? पेरोपेनिसडाई कहा जाता। काबुल को क्या कहा जाता था? ये चार क्षेत्र मांगते। कितने क्षेत्र मांगते? चार क्षेत्र। कितने क्षेत्र मांगता है ये? चार क्षेत्र मांगते हैं। और चार क्षेत्र कौन कौन से? एक तो पेरोपेनिसडाई और दूसरी बात करें कंधार। कंधार को क्या कहा जाता है? अराकोशिया। क्या कहा जाता है भाई? अराकोशिया। अराकोशिया क्या कहा जाता है? अराकोशिया कहा जाता है। जहां पर बलूचिस्तान को, और बलूचिस्तान को किस नाम से जाना जाता है भाई? जेड्रोसिया। क्या कहा जाता है बलूचिस्तान को? जेड्रोसिया। क्या कहा जाता है? जेड्रोसिया। क्या कहा जाता है भाई? जेड्रोसिया। क्या कहा जाता है? जेड्रोसिया। उसके बाद हेरात को क्या कहा जाता है? हेरात को एरिया। क्या कहा जाता है? एरिया। क्या कहा जाता है? एरिया कहा जाता था उस जमाने में, उस टाइम पे क्या कहा जाता है इनको? पेरोपिनिसडाई, अराकोशिया, जेड्रोसिया और हेरा एरिया कहा जाता था उस टाइम पे। और क्या मांग करता है ये? ये मांग करता है भाई तेरी पुत्री अर्थात सेल्यूकस की पुत्री, किसकी? सेल्यूकस, सेल्यूकस की पुत्री हेलेना का विवाह, हेलेना का विवाह, हेलेना या कार्नेलिया का विवाह चंद्रगुप्त के साथ किया जाए, चंद्रगुप्त के साथ किया गया। इस संधि के तहत क्या क्या शर्तें थी इस संधि की, ठीक है। और बात करें चंद्रगुप्त के दरबार में, किसके दरबार में भाई? चंद्रगुप्त के दरबार में क्या भेजा गया? एक क्या भेजा गया? एक राजदूत भेजा गया। चंद्रगुप्त के दरबार में किसको भेजा गया? एक राजदूत भेजा गया और उसका नाम क्या था? मेगस्थनीज। चंद्रगुप्त के दरबार में एक राजदूत भेजा गया, कौन? चंद्रगुप्त के दरबार में एक राजदूत दूत भेजा गया, ठीक है। और कौन था भाई? मेगस्थनीज। राजदूत कौन था? मेगस्थनीज।
कौन था भाई? मेगस्थनीज को भेजा गया। ठीक है, किसको भेजा गया भाई? मेगस्थनीज। ये था, याद रखिएगा, ये चंद्रगुप्त के दरबार में आया था। ये प्रथम विदेशी राजदूत माना जाता है भारत आने वाला। और कहा जाता है इसी के द्वारा यहां रहते हुए एक रचना की थी इसने। कौन सी रचना की थी? इंडिका। क्या लिखी थी इसने? इंडिका। इंडिका के बारे में यहाँ की जानकारी मिलती है। और इसी इंडिका में देखिएगा, इसी इंडिका में कहा जाता है मौर्य प्रशासन की जानकारी मिलती है हमें। किसकी जानकारी मिलती है? मौर्य प्रशासन की जानकारी भी मिलती है। तो ये बातें होती है भाई किससे संबंधित होती है? ये सारी की सारी बातें किससे संबंधित है? ये भारत का प्रथम अंतरराष्ट्रीय विवाह माना जाता है। क्या माना जाता है भाई? ये भारत का प्रथम अंतरराष्ट्रीय विवाह माना जाता है। किसका? चंद्रगुप्त। किसका भाई? चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त व कार्नेलिया, कार्नेलिया, कार्नेलिया या हेलेना, हेलेना, कार्नेलिया या हेलेना का भारत का प्रथम प्रथम अंतरराष्ट्रीय विवाह माना जाता है। कौन सा? अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय विवाह माना जाता है। कौन सा विवाह माना जाता है भाई? ये प्रथम अंतरराष्ट्रीय विवाह माना जाता था। किसने किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। किससे? सेल्यूकस की पुत्री। किससे? सेल्यूकस की पुत्री हेलेना या कार्नेलिया से किया था, जो प्रथम विदेशी विवाह माना जाता है या अंतरराष्ट्रीय विवाह माना जाता है। ठीक है, याद रह जाएगा, ये भारत का प्रथम अंतरराष्ट्रीय या विदेशी विवाह माना जाता है। ठीक है, याद रह जाएगा भाई। चलिए, कहा जाता है कि इसी के बदले क्या कहा गया था? इसी के बदले चंद्रगुप्त ने इस संधि के तहत, इस संधि के तहत, संधि के तहत चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस को, सेल्यूकस को 500 हाथी दिए। क्या दिए भाई? 500 हाथी दिए थे। किसको दिए थे भाई? चंद्रगुप्त को। चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस को 500 हाथी दिए थे, सेल्यूकस निकेटर को 500 हाथी दिए थे। उसके बाद इसने विवाह किया था। तो ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी प्यारे दोस्तों। कहा जाता है भारत में नियुक्त ये प्रथम विदेशी राजदूत माना जाता है। कौन भाई? मेगस्थनीज।
मेगस्थनीज मेगस्थनीज भारत में नियुक्त, भारत में भारत में नियुक्त प्रथम विदेशी, भारत में प्रथम विदेशी राजदूत था, ठीक है। भारत में प्रथम विदेशी राजदूत कौन आया था भाई? मेगस्थनीज, ठीक है, जिसकी नियुक्ति कहा जाता है सेल्यूकस निकेटर के द्वारा की गई थी। कहां पर? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया हुआ था। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। चलिएगा आगे बात करते हैं। कहा जाता है कि इसी के शासनकाल में, किसके शासनकाल में भाई? चंद्रगुप्त के शासनकाल में, और 312 ईसा पूर्व में, कब? 312 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में एक भयंकर अकाल पड़ता है। क्या? भयंकर अकाल पड़ता है। और इसी अकाल के दौरान कहा जाता है जनता के लिए ये इसका एक सौराष्ट्र का गवर्नर हुआ करता था, वहां का शासक हुआ करता था, उसके को आदेश देता है कौन? चंद्रगुप्त मौर्य पुष्यगुप्त को। किसको? पुष्यगुप्त हुआ करता था। उस पुष्यगुप्त को आदेश देता है। क्या आदेश देता है? कि यहाँ पर एक झील का निर्माण करवा, और उसी के द्वारा कहा जाता है सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया था। कब? इस अकाल राहत कार्य के दौरान। लगभग 12 साल का अकाल पड़ता है। कितने वर्षों का? लगभग 12 वर्षों का अकाल पड़ता है। और इसी दौरान सौराष्ट्र या सौराष्ट्र जो गुजरात वाला क्षेत्र है, उसी क्षेत्र में कहा जाता है इसके द्वारा, किसके द्वारा? पुष्यगुप्त के द्वारा, ठीक है। इसका एक वहां का शासक हुआ करता था, तो उसके द्वारा क्या करवाया गया था? सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया था। ये ध्यान रखना है। चलिएगा प्यारे दोस्तों, तो अकाल के कारण देखिए कब पड़ता है, चलिएगा यहां पर 312 ईसा पूर्व, 312, 312, 312 ईसा पूर्व चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त के काल में या शासनकाल में अकाल पड़ता है। अकाल पड़ता है। क्या पड़ता है भाई? भारत में अकाल पड़ता है। और इसी अकाल के दौरान क्या करता है ये? इसी अकाल के दौरान क्या पड़ता है? अकाल पड़ता है। इसी अकाल के दौरान कहा जाता है अपने सौराष्ट्र के गवर्नर के चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त अपने सौराष्ट्र के गवर्नर, सौराष्ट्र के गवर्नर पुष्यगुप्त। कौन था भाई? कौन था? सौराष्ट्र का गवर्नर पुष्यगुप्त। कौन भाई? पुष्यगुप्त, पुष्यगुप्त। क्या नाम था इसका? पुष्यगुप्त। सौराष्ट्र का एक गवर्नर था जो इसका किसका? चंद्रगुप्त का गवर्नर हुआ करता था सौराष्ट्र का। इस पुष्यगुप्त के द्वारा कहा जाता है पुष्यगुप्त वैश्य, पुष्यगुप्त वैश्य को आदेश देकर, क्या पुष्यगुप्त ये वैश्य था भाई, पुष्यगुप्त वैश्य, पुष्यगुप्त वैश्य को आदेश देकर, आदेश देकर सुदर्शन झील का निर्माण करवाया जाता है। किसका? कौन सी झील का भाई? सुदर्शन झील का निर्माण करवाया जाता है। कौन सी झील का? सुदर्शन, सुदर्शन झील, सुदर्शन झील, सुदर्शन, सुदर्शन झील का निर्माण करवाया जाता है, निर्माण करवाया। अर्थात इससे आदेश देकर किसके द्वारा सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। और कहा जाता है ये किसके लिए प्रयोग में ली जाती थी? यह झील सिंचाई के लिए प्रयोग में ली जाती। किसके लिए? सिंचाई। क्यों करवाया गया था? सिंचाई के लिए, के लिए क्यों करवाया गया था? इसका प्रयोग क्या किया जाता था? सिंचाई के लिए इसका निर्माण करवाया जाता था। उस समय यहाँ पर अकाल पड़ा हुआ था लोगों के पास खाने के लिए, अर्थात कृषि पे पानी की कमी आ गई थी, अर्थात धरती पर पानी की कमी आ गई थी या बरसात नहीं हो रही थी। उस दौरान कहा जाता है यहाँ पर सिंचाई के कारण सिंचाई के लिए इस झील का निर्माण करवाया गया। किसके द्वारा? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। नेक्स्ट बात करें तो क्या कंडीशन होती है भाई यहां पर देखिएगा, यहां पर बात करें नेक्स्ट, चलिएगा आगे बात करें कि दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व, कब? दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व, कब की बात कर रहे हैं भाई? दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व के आसपास कहा जाता है कि ये भद्रबाहु, एक जैन मुनि हुआ करते थे भद्रबाहु, और भद्रबाहु के साथ ये कहा जाता है ये कहाँ चला जाता है? दक्षिण में चला जाता है। और दक्षिण में कहाँ? श्रवण बेलगोला, कर्नाटक में चला जाता है। कौन चला जाता है भाई? श्रवण बेलगोला कर्नाटक में चला जाता है और वहीं पर जाकर कहा जाता है संलेखना पद्धति के द्वारा। किस पद्धति के द्वारा? संलेखना पद्धति के द्वारा ये अपना शरीर त्याग देता है। क्या कर देता है भाई? त्याग देता है। कब? लगभग दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व। और यहां से चला कब जाता है ये? लगभग 300, यहां से लगभग 300 ईसा पूर्व में ये यहां से चला जाता है। 300 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त, कौन भाई? चंद्र चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य जैन मुनि, जैन मुनि भद्रबाहु के साथ, भद्रबाहु के साथ कहाँ चला जाता है ये? श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला कहाँ पर पड़ता है ये? कर्नाटक। कहाँ पड़ता है? कर्नाटक। कहाँ चला जाता है भाई? श्रवण बेलगोला कर्नाटक चला जाता है, चला जाता है। जहां पर क्या क्या करता है भाई? जहां पर श्रवण बेलगोला चला तो गया, लेकिन कहा जाता है लगभग एक दो साल तो ये, ठीक है, श्रवण बेलगोला चला गया। अब श्रवण बेलगोला चला जाने के पश्चात मेरे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, एक दो साल तो इधर उधर घूमा फिरा, उनके साथ दीक्षा ली, इधर उधर क्या किया, अलग अलग कहा जाता है। उसके बाद ये लगभग दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व, कब? दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में क्या करता है ये, क्या करता है? संलेखना पद्धति के द्वारा। किसके द्वारा प्यारे दोस्तों? संलेखना पद्धति के द्वारा एक पहाड़ी पर, किस पर? एक पहाड़ी पर, एक पहाड़ी पर, किस पर भाई? एक पहाड़ी पर यहाँ बैठता है और बैठने के पश्चात ये इस तरीके से ये बैठ जाता है। किस पर बैठ जाता है? पहाड़ी पर बैठता है। और पहाड़ी पर बैठ जाने के बाद कहा जाता है यहीं पर क्या उपवास के दौरान, कौन सी? संलेखना, संलेखना, ठीक है, संलेखना पद्धति द्वारा, पद्धति द्वारा, या इसी को क्या कहते हैं? उपवास, उपवास पद्धति द्वारा क्या कर देता है? अपने प्राण त्याग देता है। क्या कर देता है? प्राण त्याग देता है। क्या कर देता है? प्राण त्याग देता है। क्या कर देता है भाई? देता है, ठीक है, अपने प्राण त्याग देता है। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। इस तरीके से ये कहा जाता है जैन मुनि भद्रबाहु के साथ अपने गुरु के साथ कहाँ चला जाता है? दक्षिण भारत में चला जाता है। दक्षिण भारत में जाने के पश्चात अब किस तरीके से प्राण त्याग देता है वो सारी जानकारी, ठीक है। चलिए अब इस चीज को लिख देता हूं मैं।
दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व। क्या? श्रवण बेलगोला कहाँ पर? यहीं पर एक पहाड़ी पर, कहीं पर श्रवण बेलगोला में एक पहाड़ी पर, श्रवण बेलगोला में एक पहाड़ी पर, एक पहाड़ी पर संलेखना पद्धति द्वारा, संलेखना पद्धति, संलेखना पद्धति, इसको उपवास, उपवास द्वारा अपने प्राण त्याग देता है, अपने अपने प्राण त्याग देता है। कौन त्याग देता है भाई? चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त मौर्य की यहाँ पर क्या लगभग दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व क्या हो जाती है, इसकी मृत्यु हो जाती है संलेखना पद्धति द्वारा। जिस पहाड़ी पर इसकी मृत्यु हुई उसे बाद में चंद्रगिर पहाड़ी कहा गया। जिस पहाड़ी पर इसकी मृत्यु हुई उस पहाड़ी को किसके नाम से जाना गया? चंद्रगिर पहाड़ी के नाम से। जिस पहाड़ी पर, जिस पहाड़ी पर चंद्रगुप्त की, चंद्रगुप्त की मृत्यु हुई, ठीक है, चंद्रगुप्त की मृत्यु हुई, उस पहाड़ी को, उस पहाड़ी को चंद्रगीर, चंद्रगीर, चंद्रगीर पहाड़ी कहा जाने लगा। क्या कहा जाने लगा भाई? चंद्रगीर पहाड़ी, चंद्रगीर पहाड़ी कहा जाने लगा। ठीक है, बाद में किस नाम से जाना गया ये? चंद्रगिर पहाड़ी के नाम से इस क्षेत्र को या इस, इसकी मृत्यु स्थल को क्या कहा जाने लगा भाई? ठीक है, इसकी इस पहाड़ी को किसके नाम से जाना गया? चंद्रगिर पहाड़ी से। अर्थात यहाँ पर देह त्याग देता है, अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कब हो जाती है भाई? लेखना पद्धति के द्वारा दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में इसकी मृत्यु हो जाती है। और ये था चंद्रगुप्त मौर्य प्यारे दोस्तों, जिसके बारे में एक एक चीज हमने देखी और किस प्रकार से इसने पूरी की पूरी पूरे जीवन में क्या क्या किया, एक बार पुनः रिवीजन कर।
देखिए मौर्यकाल सबसे पहले हमने बात की थी चंद्रगुप्त मौर्य की, इसका जो शासनकाल माना जाता है तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तेईस ईसा पूर्व से दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व तक इसका शासनकाल माना जाता है। ये प्रथम ऐतिहासिक शासक माना जाता है। कैसा शासक माना जाता है भाई? ये प्रथम ऐतिहासिक शासक माना जाता है जिसके गुरु चाणक्य थे। इसके प्रधानमंत्री भी कौन थे? चाणक्य को ही माना जाता है। किसको माना जाता है भाई? इसके प्रधानमंत्री भी चाणक्य को माना जाता है। और बात करें यहाँ पर कहा जाता है इसने क्षत्रपों को यहाँ से पराजित करके यहाँ से भगा दिया था, जो सिकंदर के द्वारा नियुक्त किए गए थे क्षत्रप। और कहा जाता है कि भारत को स्वतंत्र करने वाला प्रथम शासक माना जाता है ये कौन सा? ये अर्थात इसकी जानकारी कहां से मिलती है? इसकी जानकारी हमें कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मिलती है। ये प्रथम ग्रंथ माना जाता है जो राजनीति के ऊपर लिखा गया। ये अर्थशास्त्र प्रथम ग्रंथ माना जाता है जो किसके ऊपर लिखा गया? राजनीति के ऊपर लिखा गया। नेक्स्ट बात करें, देखिए क्या कंडीशन होती है। ये क्षत्रप नियुक्त किए गए थे, इनको यहाँ से नियुक्त की गई थी, जो यहाँ से बाहर निकालने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है। इसके बाद बात करें तो इसका प्रधानमंत्री कौन था? चाणक्य या कौटिल्य को इसका प्रधानमंत्री बनाया गया था और खुद किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को शासक बनाया गया था। इसके अलग-अलग नाम मिलते हैं भाई, इसको अलग-अलग नाम मिलते हैं। एक तो सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस कहा जाता है। यूनानी इतिहासकारों ने इसको क्या कहकर संबोधित किया? सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस कहकर संबोधित किया। और कौन-कौन से इतिहासकार? स्ट्रेबो जस्टिन और एरियन, स्ट्रेबो जस्टिन और एरियन इसको क्या कहते हैं? सेंड्रोकोटस कहते हैं। जबकि बात करें एंड्रोकोटस कौन कहता है? एपियन और प्लूटार्क। एपियन और प्लूटार्क इसको क्या कहकर संबोधित करता है मेरे दोस्तों? ये एंड्रोकोटस कहकर संबोधित करता है। जबकि इन नामों का सर्वप्रथम कहा जाता है विलियम जोन्स ने किसके रूप में पहचान की? नहीं नहीं कि ये तो वो है हमारा कौन? चंद्रगुप्त। और ये सब पहचान करने वाला सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में कौन था भाई? सत्रह सौ तिरानवे में पहचान करने वाला विलियम जोन्स था। कौन था भाई? सत्रह सौ तिरानवे में इन नामों की पहचान करने वाला कौन? चंद्रगुप्त, ये विलियम जोन्स था। किसके रूप में पहचान किसने कि ये नाम किसके लिए लिए जा रहे हैं? चंद्रगुप्त मौर्य के लिए लिए जा रहे हैं। किसके लिए लिए जा रहे हैं भाई? चंद्रगुप्त मौर्य के लिए लिए जा रहे हैं। ठीक है, आगे बात करें तीन सौ पांच ईसा पूर्व, तीन सौ पांच ईसा पूर्व में कहा जाता है कि सेल्यूकस निकेटर किसका सेनापति हुआ करता था? ये सिकंदर का सेनापति हुआ करता था। सिकंदर के बाद ये शासक बन जाता है। शासक बन जाने के बाद भारत के ऊपर आक्रमण करता है। भारत के ऊपर नहीं, मगध के ऊपर आक्रमण करने, करने की सोचता है। चंद्रगुप्त मौर्य के ऊपर आक्रमण की सोचता है, क्योंकि कहा जाता है कि इसने इसके क्षत्रपों को भगा दिया था। भगा देने के पश्चात और क्या कंडीशन मिलती है भाई कि इसकी बदला लेना चाहता था सेल्यूकस निकेटर, इससे किससे? चंद्रगुप्त मौर्य से। और उसी के चलते हुए ये आक्रमण करने आता है भारत के ऊपर। जब भारत के ऊपर आक्रमण करने आता है तो इसका सामने किससे होता है? सिंधु नदी के आसपास आकर कहा जाता है कि ये इसका पता पहले ही चंद्रगुप्त मौर्य को लग जाता है। जब चंद्रगुप्त मौर्य को इसका पता लग गया कि सेल्यूकस निकेटर आक्रमण करने आ रहा है, कौन आ रहा है भाई? सेल्यूकस निकेटर आक्रमण करने आ रहा है। तो कहा जाता है कि सेल्यूकस के सामने ही यहाँ पर सिंधु नदी के पास ही कौन मिल जाता है? अपना चंद्रगुप्त मौर्य मिलता है। जब चंद्रगुप्त मौर्य को देखा गया तो कहा जाता है वहीं पर भयंकर दोनों के बीच में युद्ध होता है, खतरनाक वाला युद्ध होता है, जिसमें कौन विजय हो जाता है? जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य विजय हो जाता है। और चंद्रगुप्त मौर्य विजय हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये संधि के लिए कहां चला जाता है? इसी के साथ चला जाता है। और इसी के साथ कहा जाता है इसके राज दरबार में एक रात रुकता है और वहीं पर सुबह उठता है तो गार्डन में अपनी इसकी पुत्री हेलेना को देखता है या कार्नेलिया को देखता है, वहीं पे सोच लेता है कि इससे तो ब्याह करना है, अपन को सतुना भिड़ाना है। और कहा जाता है कि इसके सामने जब ये संधि करने के लिए आता है तो इसके सामने पहली बात, एक तो तेरी बे-, तेरी बेटी का ब्याह मेरे से करेगा ये कह देता है। दूसरा कि काबुल, कंधार, बलूचिस्तान और हेरात वाला एरिया मेरे को देगा। और एक कौन, एक राजदूत भी भेजेगा मेरे साथ। किसको भेजेगा? एक राजदूत भेजेगा। जब इसको ब्याह करके ले जाऊंगा मैं तो ये तो कौन सी भाषा बोलेगी, यूनानी भाषा बोलेगी, मेरे को मरे पल्ले नहीं पड़े, ये क्या कहेगी मैं क्या कहूंगा। तो इसको ट्रांसलेटर तो चाहिए ना एक बीच वाला। तो वो मेगस्थनीज को लेकर आता है। किसको लेकर आता है भाई? मेगस्थनीज को लेकर आता है। और मेगस्थनीज को कहाँ लेकर आ जाता है भाई? यहीं पर राजदूत के नूर ये सेल्यूकस निकेटर अपना प्रथम राजदूत कहां पर भेजता है? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजता रहता है और हेलेना से विवाह करता है। ये भारत का प्रथम विदेशी विवाह माना जाता है। इस समय काबुल को पेरोपनिडिश पेरोपेनिसडाई कहा जाता था और कंधार को क्या कहा जाता? अराकोशिया, बलूचिस्तान को जेड्रोसिया और हेरात को एरिया कहा जाता था। ठीक है, और इसके द्वारा किसके द्वारा? मेगस्थनीज के द्वारा एक पुस्तक लिखी जाती है जिसे किसके नाम से जानते हैं? इंडिका के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं भाई? इंडिका के नाम से जानते हैं। और यही बात करते हैं तो कहा जाता है लगभग 300 ईसा पूर्व में कहा जाता है यहाँ पर 312 ईसा पूर्व में यहाँ पर क्या पड़ता है? अकाल पड़ता है। कहां पर भाई? अकाल पड़ता है, भयंकर अकाल पड़ता है। कहां पर? ये अपने यहाँ पर भारत में भयंकर अकाल पड़ता है। इसी अकाल के दौरान, अकाल कार्य राहत कार्य के दौरान सिंचाई के लिए अपने अपने गवर्नर पुष्यगुप्त वैश्य को ये आदेश देता है चंद्रगुप्त मौर्य की एक झील का निर्माण करवा। और कहा जाता है ये सौराष्ट्र क्षेत्र में, कहां पर? सौराष्ट्र क्षेत्र में एक झील का निर्माण करवाता है जिसे सुदर्शन झील के नाम से जानते हैं। किस चीज झील के नाम से जानते हैं? सुदर्शन झील में। ये कहाँ करवाता है? सौराष्ट्र में। कहाँ करवाता है? सौराष्ट्र में। इसका निर्माण कहाँ करवाता है? सौराष्ट्र क्षेत्र में इसका निर्माण करवाता है। और ये किसके काम में ली जाती थी भाई? सिंचाई के काम में ली जाती थी। यहाँ पर सिंचाई की जाती थी किससे? इस झील के द्वारा। और क्या बात करें यहाँ पर देखिएगा प्यारे दोस्तों, लगभग 300 ईसा पूर्व ये यहाँ से अपने गुरु भद्रबाहु के साथ कहाँ चला जाता है? ये दक्षिण में चला जाता है। दक्षिण में श्रवण बेलगोला चला जाता है। एक दो साल तो तपस्या वपस्या करके निकाल देता है, लेकिन कहा जाता है दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में ये सलेखना पद्धति द्वारा या उपवास पद्धति के द्वारा अपने प्राण त्याग देता है और देह त्याग देता है प्यारे दोस्तों। और इस प्रकार से किसकी? चंद्रगुप्त मौर्य का अंत हो जाता है। अंत हो जाने के पश्चात दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में इसका कहा जाता है, इसके बाद जो शासक बनेगा बिंदुसार। कौन बनेगा? बिंदुसार शासक बनेगा। प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफी। जुड़े रहिए DJ Sir Classes के साथ, उमंग और उत्साह के साथ और जोश और जुनून के साथ बने रहिए और आपकी प्रगति में हमारा हाथ हो ऐसा जुनून करके वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके बताइए कोई ना कोई कमी लगती है आपको। और उसके बाद जिस जिसको जरूरत है वहां तक इसको शेयर कीजिए, शेयर करना बिल्कुल ना भूले। और जो चैनल पे नया है उसको बोल दीजिए कि एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट क्लास के साथ, नेक्स्ट नए जॉन नए जुनून के साथ। प्यारे दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।